Kedarnath को सेटेलाइट की चेतावनी 2013 की तबाही जैसी फिर हो सकती है घटना। साल 2013 में केदारनाथ में प्रकृति की सबसे बड़ी घटना सामने आई है, जिस वजह से पूरी केदारनाथ घाटी तहस नहस हो गई थी। इस बड़ी घटना में करीब 5000 लोग मारे गए और हजारों लोग घायल हो गए थे। इस आपदा में करोड़ों का नुकसान भी हुआ था। तब विशेषज्ञों ने इस तबाही का कारण मानसून का जल्दी जाना और ग्लेशियरों का पिघलना बताया था। केदारनाथ की तबाही के छह साल बाद एक बार फिर chorabari झील में पानी जमा हो रहा है। बता दें कि ये वही झील है जो 2013 में आए महाविनाश की मुख्य वजह बनी थी। अब इस झील में फिर से पानी जमा होने लगा है। सैटेलाइट तस्वीरों के जरिए ऐसा पता लगा है कि 2013 की तबाही जैसा खतरा फिर से केदारनाथ पर आ रहा है। जमी हुई chorabari झील की कुछ नई तस्वीरें सामने आई हैं। केदारनाथ धाम से दो किलोमीटर ऊपर कई जगह पानी जमना हो रहा है और पानी जमा होने वाली जगहों की संख्या बढ़ रही है। ये तस्वीर लैंडसेट 8 और सेंटिनेल टू बी सैटेलाइट से 26 जून 2019 को ली गई है। इन तस्वीरों से पता चलता है कि पिछले एक महीने में जल समूहों की संख्या दो से बढ़कर चार हो गई है। सामने आ रही खबरों के मुताबिक Uttarakhand सरकार ने एहतियात उपाय करने शुरू कर दिए हैं।
Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.